नमस्कार दोस्तों, ReEducation academy में एक बार फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है। संविधान एवं राज्य व्यवस्था के इस सेक्शन में हम लोग आज जो है केंद्र राज्य संबंधों पर चर्चा करेंगे। बेसिकली यह संविधान राज्य व्यवस्था का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, जहां पे न केवल प्रारंभिक परीक्षा बल्कि अन्य महत्वपूर्ण परीक्षाओं में जो है भी इससे सवाल पूछे जाते हैं। तो यह टॉपिक जो है सिविल सेवा परीक्षा, RO ARO परीक्षा, UPSI और PET की परीक्षा के लिए समान रूप से उपयोगी है। तो केंद्र राज्य संबंधों को हम प्रारंभ इस रूप में करते हैं कि भारत में संघात्मक शासन प्रणाली अपनाई गई है। संघात्मक शासन प्रणाली की ये विशेषता होती है कि केंद्र एवं राज्य के बीच में शक्तियों का विभाजन होता है और वो अलग अलग विषयों पर अपने अनुसार जो है, जो संविधान के अनुसार व्यवस्थाएं दी गई होती हैं उसके अनुसार शासन का संचालन करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग केंद्र एवं राज्य के बीच में जो संबंध पढ़ रहे हैं वो इस आधार पर होना चाहिए कि व्यवहार में केंद्र एवं राज्य के द्वारा क्या क्या एक्टिविटी की जाती है, उन्हीं एक्टिविटी के संदर्भ में ही हम केंद्र राज्य के बीच में संबंधों का अध्ययन करेंगे। तो केंद्र राज्य के बीच में अगर हम केवल अभी राज्य के केंद्र के बारे में बात करें तो वहाँ पे क्या होता है, एक तो न्यायपालिका है, एक व्यवस्थापिका है, एक कार्यपालिका है। तो न्यायपालिका के संदर्भ में बात यह है कि एकीकृत जो है न्यायिक प्रणाली हमारे यहाँ अपनाई गई है और एकल न्यायपालिका की व्यवस्था है। यद्यप उसमें पद सोपान बनाया गया है कि सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और सबऑर्डिनेट कोर्ट है, लेकिन फिर भी उनका जो है कार्यपालिका से पृथक व्यवस्था है। अभी हम लोग पिछले कक्षा में जब पढ़ रहे थे तो वहाँ पर हम लोगों ने क्या देखा था कि अनुच्छेद 50 के अंतर्गत जो है राज्य सरकार कार्यपालिका से न्यायपालिका को पृथक करने का प्रयास करेगी। तो मतलब इसका यह है कि जो न्यायपालिका है और जो न्यायिक व्यवस्था है वो इंडिया में वो स्वतंत्र रूप से काम करेगा, उसमें सरकार के द्वारा किसी तरीके से हस्तक्षेप नहीं किया जाएगा। और ऐसा इसलिए है ताकि वो न्याय के मानकों को स्थापित कर सके और समाज के पीड़ित वर्गों को न्याय देने में जो है सफल और सक्षम हो सके। तो यहाँ पर हम न्यायिक व्यवस्था को पृथक कर देते हैं। अब बात रही केंद्र सरकार में, अगर हम देखें तो संसद के द्वारा कानून बनाया जाता है, यानी कि विधायी संसद के द्वारा कानून बनाया जाता है। तो अर्थात यहाँ पर एक क्षेत्र हो गया आपका विधायी, और दूसरी तरफ जो है जो कानून बना दिया जाता है, अब इस पर शासन संचालन करने का काम कार्यपालिका का होता है। और कार्यपालिका जो है विभिन्न प्रकार के क्षेत्रों में कल्याणकारी योजनाओं का निर्माण करती है और उस पर प्रशासन का काम करती है। तो दूसरा जो क्षेत्र हो गया वो प्रशासनिक हो जाता है, प्रशासनिक हो जाता है। तीसरा यह है कि सरकार केवल विधि बनाती है और प्रशासन ही नहीं करती है, बल्कि उसके विभिन्न स्रोत होते हैं जिनसे उनको जो है राजस्व की प्राप्ति होती है। कर राजस्व होते हैं, गैर कर राजस्व होते हैं, अनुदान की व्यवस्थाएं होती हैं, और इन्हीं के माध्यम से वो पूर्व में जो योजनाएं बनाई जाती हैं उनको पूरा करने का प्रयास करता है। क्योंकि कोई भी योजना व्यवहार में क्रियान्वित करने के लिए जो है बजट की जरूरत होती है, जो कि यहाँ से जो है प्राप्त होती है। तो तीसरा जो क्षेत्र है वो वित्तीय हो जाता है।
अब आपने देखा कि यहाँ पे जो संबंधों के आयाम हो सकते हैं वो बेसिकली तीन प्रकार से हो सकते हैं, विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय। तो हम केंद्र और राज्य के संबंधों को इन्हीं तीनों बिंदुओं के संदर्भ में समझने का प्रयास करेंगे। भारत में जो केंद्र राज्य के बीच संबंध है वो भाग और अनुसूची दो प्रकार की व्यवस्थाएं हैं। अनुसूची, भाग और अनुसूची, अनुसूची 7 और भाग जो है 11 एवं 12, इसके माध्यम से केंद्र और राज्य के बीच संबंधों को स्पष्ट करने का प्रयास किया गया। यानी भारतीय संविधान के अनुसूची 7 के भाग 11 में जो है, भाग 11 में जो विधायी संबंध और प्रशासनिक संबंधों को बताया गया है और भाग 12 के अंतर्गत जो है वो वित्तीय संबंधों को बताया गया है। जहां पर अनुच्छेद अगर देखा जाए तो 200 जो है, अनुच्छेद 268 से लेकर के 293 के बीच में वित्तीय संबंधों की व्याख्या की गई है। 268 से लेकर के 293 के बीच में की गई है और 256 से लेकर के 263 के बीच में जो है प्रशासनिक संबंधों की व्याख्या की गई है और 245 से लेकर के 245 से लेकर के 255 तक। इस तरीके से जो है संबंधों को जो है इन संवैधानिक सीमाओं के अंतर्गत जो है प्राविधानित किया गया है और केंद्र तथा राज्य सरकारें इन्हीं प्रावधानों के अनुसार विधायी, प्रशासनिक एवं वित्तीय क्षेत्रों में विभिन्न प्रकार के कार्यों का संचालन करते हैं। अब हम एक एक करके इनको देखने का प्रयास करते हैं। विधायी क्षेत्र की जहां तक बात है वो अनुसूची 7 के भाग 11 में अनुच्छेद 245 से 55 के बीच में जो है स्पष्ट की गई हैं। विधायी संबंधों के अंतर्गत जो है तीन प्रकार की सूचियां बनाई गई हैं, संघ सूची, राज्य सूची और इसी तरीके से जो है क्या है समवर्ती सूची। इन तीनों सूचियों के माध्यम से विषय स्पष्ट किए गए हैं और इन विषयों पर जो है कानून बनाने का कार्य क्रमशः जो है संसद एवं राज्य विधानमंडल के द्वारा। तो 99 जो है इसमें विषय, 52 और 61।
ये जो है विषय हैं, इन विषयों में जो है इसमें बहुत ढेर सारे जो है विषय हैं। कुछ राष्ट्रीय महत्व के विषय हैं जो संघ सूची में शामिल किए गए हैं, क्षेत्रीय महत्व के विषयों को राज्य सूची में, और कुछ ऐसे भी जो है विषय हैं जो क्षेत्रीय और राष्ट्रीय दोनों महत्व के हो सकते हैं, उन्हें समवर्ती सूची में रखा गया है। इस पर कानून जो है विधानमंडल और संसद दोनों के द्वारा बनाया जा सकता है, लेकिन यदि किसी भी स्थिति में संसद एवं राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाए गए कानून में टकराव की स्थिति उत्पन्न होती है तो उस स्थिति में संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होगा और राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाया गया कानून उस सीमा तक शून्य घोषित होगा जहां तक वह केंद्र के द्वारा बनाए गए कानून से टकराव की स्थिति में आता है। तो ये चीजें आप लोगों को यहाँ पे समझ में आई होंगी कि विधायी जो संबंध है उन तीन सूचियों के माध्यम से है। संसद के द्वारा जो बनाया गया जो कानून होता है वो पूरे भारत क्षेत्र में लागू होता है। यद्यपि इसमें अतिरिक्त जो है विधानेतर क्षेत्र की भी बात की जाती है कि वह उसके द्वारा बनाया गया कानून जो है देश के बाहर भी लागू हो सकता है, देश के बाहर की जो संपत्ति और व्यक्तियों पर भी लागू होता है। इसे जो है अतिरिक्त जो है विधानेतर क्षेत्र कहा जाता है। इसी तरीके से राज्य विधानमंडल के द्वारा बनाया गया जो कानून होता है वो जो है वो पूरे राज्य क्षेत्र में लागू होता है और राज्य क्षेत्र से बाहर तभी लागू हो सकता है जब उस राज्य का कोई भी जो है वस्तु या जो है कोई संपत्ति जो है बाहर होती है। तो इस तरीके से राज्य विधानमंडल के द्वारा पूरे राज्य क्षेत्र के लिए कानून बनाया जाता है। समवर्ती सूची के बारे में हमने बता दिया कि दोनों ही कानून बना सकते हैं, लेकिन यदि टकराव की स्थिति आती है तो वहां पे संसद के द्वारा बनाया गया कानून मान्य होता है। अब यहाँ पर संसद के द्वारा बनाए गए कानून पर कुछ सीमाएं हैं, जैसे पूरे भारत में तो कानून लागू करता है, लेकिन जो है कुछ संघ राज्य क्षेत्र हैं जैसे अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दादरा नगर हवेली और दमन दीव, इन क्षेत्रों में जो है शांति और विकास के लिए राष्ट्रपति के द्वारा कानून बनाए जाते हैं और उनके द्वारा बनाया गया कानून उसी तरीके से लागू होता है, प्रभावी होता है जैसा कि संसद के द्वारा बनाया गया होता है। तो ये कुल मिला के सीमाएं हैं, या ये कहा जाए कि यहाँ पे जो विधायी शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति को दी गई हैं। इसी तरीके से असम में राज्यपाल को तथा मेघालय, मिजोरम एवं त्रिपुरा, वही अमेमिति के चार राज्य हैं जो कि पूर्व में हम लोग जो है अनुसूचियों पर जब चर्चा कर रहे थे पूर्व के लेक्चर में तो वहाँ पे हमने बताया था कि चार राज्य हैं जिसे अमेमिति के नाम से जाना जाता है। चार यानी कि छः, दोनों सम संख्या है। तो चार राज्यों के बारे में जो है, जो कि जनजाति और अनुसूचित जातियों से संबंधित जो है ये राज्य हैं, यहाँ पे प्रशासन के लिए कुछ विशेष व्यवस्थाएं की गई जो कि अनुसूची 6 में उल्लिखित है। चार राज्य हैं अमेमिति के नाम से जो है असम, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा। तो असम में जो है राज्यपाल को, मेघालय, मिजोरम और त्रिपुरा में जो है राष्ट्रपति को अधिकार दिया गया है कि वो कुछ जो है हद तक उसमें परिवर्तन कर सकता है। किसमें? कानून और नियम में। कानून और नियम जो यहाँ के लिए बनाए जाएंगे उसमें जो है राज्यपाल और राष्ट्रपति के द्वारा कुछ सीमा तक परिवर्तन किया जा सकता है। असम में राज्यपाल के द्वारा, अन्य तीनों राज्यों में राष्ट्रपति के द्वारा कुछ परिवर्तन किए जा सकते हैं। एक और कंडीशन होती है जबकि राज्य सूची के विषय पर, राज्य सूची के विषय पर संसद के द्वारा कानून बनाए जा सकते हैं। जैसे आर्टिकल 249 ये है बताता है कि यदि राज्यसभा अपने विशेष बहुमत के द्वारा ये जो है राज्यसभा के द्वारा ये संकल्प पारित कर दिया जाए कि अमुक विषय या कोई विनिर्दिष्ट विषय राष्ट्रीय महत्व का है तो उस पे कानून संसद के द्वारा बनाया जा सकता है। और इस तरीके के जो कानून बनाने के लिए जो संकल्प है वो सामान्यतः एक वर्ष के लिए पारित किया जाता है। यद्यपि इसे पुनः जो है एक एक वर्ष के लिए आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन एक बार में एक वर्ष ही बढ़ाया जाएगा और वो संकल्प का कार्यकाल जो पूरा होने के बाद वो 6 महीने से अधिक प्रभावी नहीं रहेगा। तो ये व्यवस्था 249 में है। इसी तरीके से 250 में भी ये व्यवस्था बनाई गई है कि जब राष्ट्रीय आपातकाल की व्यवस्था लागू हो, राष्ट्रीय आपातकाल का मतलब अनुच्छेद 352 के अंतर्गत की बात की गई। 352 में युद्ध, बाहरी आक्रमण या सशस्त्र विद्रोह की स्थिति में जब देश में इमरजेंसी लागू हो तो अनुच्छेद 252 में ये व्यवस्था दी गई है, 250 में ये व्यवस्था दी गई है कि उस समय संसद जो है राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सकता है। अनुच्छेद 200 जो है 52, जब दो या दो से अधिक राज्य, कम से कम इसमें दो राज्य अवश्य होना चाहिए, दो या दो से अधिक राज्य जब जो है किसी विषय पर जो है कानून बनाने के लिए संसद से अपेक्षा करते हैं तो वहाँ पे जो है संसद कानून बनाती है। तो अनुच्छेद 252 में, 253 में कहा गया है कि कोई अंतर्राष्ट्रीय संधि या कानून को प्रभावी बनाने के लिए यदि आवश्यकता हो तो संसद जो है राज्य सूची के विषय पर भी कानून बना सकती है। तो ये कंडीशन है। और अनुच्छेद जो है 356 के अंतर्गत जब इमरजेंसी लागू होती है उस कंडीशन में भी कुछ सीमाओं के साथ जो है कानून बनाया जा सकता है। तो ये कंडीशन है जिसमें जो है संसद के द्वारा राज्य सूची के विषयों पर कानून बनाया जा सकता है। तो ये इस तरीके से जो है संबंध विधायी केंद्र और राज्य के बीच में जो है स्पष्ट होते हैं। विधायी संबंध का मतलब यह है कि विधि के क्षेत्र में केंद्र और राज्य किस तरीके से एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। इसी तरीके से जुड़े हुए हैं कि दोनों को संघात्मक शासन प्रणाली वाले व्यवस्था में अलग अलग जो है विषय प्रदान किए गए हैं। अपने विषयों में वो कानून बनाते हैं और अपने क्षेत्रों में उनके द्वारा कानून लागू होता है। कुछ ऐसे विषय हैं जो दोनों महत्व के हैं तो दोनों लोग कानून बना सकते हैं, लेकिन टकराव की स्थिति में संसद ही जो है द्वारा बनाया गया कानून लागू होगा। और तीसरी स्थिति है कि इमरजेंसी की स्थिति में जो है या कुछ और कंडीशन है जिसमें राज्य सूची के विषयों पर भी कानून बनाया गया है। तो कुल मिलाकर के अगर देखा जाए तो विधायी संबंधों में भी जो है केंद्र की स्थिति को जो है राज्यों की तुलना में थोड़ा सा मजबूत बनाया गया और उसके पीछे यही मंशा है प्रशासनिक एकरूपता, राष्ट्र की एकता, अखंडता और राष्ट्रीय सीमाओं की जो सुरक्षा इत्यादि लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए ऐसा किया गया है। तो आप लोगों को विधायी संबंधों के बारे में ये जानकारी जो है हुई होगी और किस तरीके से जो है यह संबंध है। अब हम जो प्रशासनिक संबंधों पर आते हैं। अनुसूची 7 के अंतर्गत भाग 11 में जो है अनुच्छेद 256 से लेकर के 263 के बीच में जो है प्रशासनिक संबंधों की बात कही गई। प्रशासनिक संबंध का मतलब जो है कि व्यवहारिक स्तर पर जो कार्यपालिका या जो जिसे हम सरकार कहते हैं वो किस तरीके से कार्य करेगी कि एक दूसरे के क्षेत्र में हस्तक्षेप ना हो और संघात्मक शासन प्रणाली के जो उद्देश्य और भावों को भी व्यक्त किया जाना संभव हो सके। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए भारत में जो है वो प्रशासनिक स्तर पर भी संबंध बनाए गए हैं। 256 में जो है आर्टिकल 256 के अंतर्गत यह कहा गया है, आर्टिकल 256 के अंतर्गत ये चीज कहा गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस तरीके से किया जाएगा कि संसद के द्वारा बनाए गए जो है कानून के जो है अनुपालन में कोई भी विधिक अड़चन जो है सामने ना आ सके और इस संदर्भ में केंद्र की जो है कार्यपालिका जो है राज्य के कार्यपालिका को कि किसी भी तरीके से जो है निर्देश भी दे सकती है। और 257 में लिखा गया है, जैसे 256 में जो है कहा गया है कि विधायी के बारे में, उसी तरीके से 257 में लिखा गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग इस तरीके से किया जाएगा कि केंद्र की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई अड़चन या कोई दुविधा या कोई बाधा उत्पन्न ना हो। मतलब यहाँ पे जो है केंद्र की जो है कोई विधायी संसद द्वारा बनाए गए कानून में अड़चन ना हो, यहाँ कार्यपालिका, यहाँ जो है केंद्र की कार्यपालिका के संदर्भ में कहा गया है कि राज्य की कार्यपालिका शक्ति का प्रयोग ऐसा किया जाएगा कि केंद्र की कार्यपालिका शक्ति के प्रयोग में कोई बाधा और अड़चन न आए। ये आर्टिकल किसमें कहा गया है? 257 में। 258 में जो है कहा गया है कि प्रशासनिक सुविधा को ध्यान में रखते हुए सरकारें जो है वो एक दूसरे को अपने दायित्वों का निर्वहन करने के लिए भी जो है कुछ विषयों को दे सकती हैं, कुछ विषयों को जो है समर्पित कर सकती हैं कि इन विषयों पर जो प्रशासन की व्यवस्था है वो दूसरे स्तर के जो है सरकारों के द्वारा किया जाए। राष्ट्रपति के द्वारा जो है इसी तरीके से जो है राज्य की सरकार को जो है दिया जा सकता है कि वो कुछ विषयों पर जो है शासन का संचालन कर सकता है। तो इसमें जो है विभिन्न प्रकार के जो विषयों की स्थिति को जो है स्पष्ट किया गया है। ये व्यवस्था जो है प्रशासनिक क्षेत्र में केंद्र और राज्य के बीच में विद्यमान है। इसी तरीके से अनुच्छेद अनुच्छेद 261 के अंतर्गत ये व्यवस्था बनाई गई है कि केंद्र एवं राज्य के बीच में जो भी कार्यवाहियां होंगी, जो भी अभिलेख होंगे, जो भी न्यायिक निर्णय होंगे, उन्हें समान रूप से जो है मान्यता दिया जाएगा। कि केंद्र के लिए है तो राज्य के क्षेत्र में, राज्य का है तो जो केंद्र के क्षेत्र में। कहने का मतलब प्रशासनिक क्षेत्र में एक दूसरे के प्रति जो है मेल जोल का भाव, एक दूसरे के जो है कार्यवाहियों के प्रति सम्मान का भाव, मान्यता की बात कही गई है ताकि कहीं पर कोई टकराव की स्थिति उत्पन्न ना होने पाए। 262 में जो है अंतर्राज्यीय जल विवाद को सुलझाने के संदर्भ में भी बातें कही गई हैं और अनुच्छेद 262 के अंतर्गत ही जो है सरकार के द्वारा जो है संसद के द्वारा जो नदी बोर्ड अधिनियम और अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम जो है पारित किया गया है। दो जो व्यवस्थाएं इसमें की गई हैं, नदी बोर्ड अधिनियम है और अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम। अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम के जो है अंतर्गत ही जो है विभिन्न राज्यों के बीच में कृष्णा, कावेरी और अन्य नदियों, नर्मदा नदियों के जो बीच में जो उनके जल के प्रयोग को लेकर के विवाद उत्पन्न होते रहे हैं, उन्हीं के अंतर्गत यहाँ पे न्यायाधिकरण की जो स्थापना की गई है कि उनसे जो है निपटा जा सके कि किस अनुपात में अलग अलग राज्य जो है उन जल का प्रयोग करेंगे और कितनी मात्रा उनको दिया जाना चाहिए, कितनी मात्रा रोकना चाहिए, कितनी मात्रा छोड़ना चाहिए। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए ये जो है 1956 नदी बोर्ड अधिनियम 1956, अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम 1956 जो है पारित किया गया है। अनुच्छेद 262 ईस्वी में अंतर्राज्यीय जल, नदी, दून, घाटी इत्यादि के प्रयोग के संदर्भ में व्यवस्थाएं हैं। संसद को यह शक्ति दी गई है कि वो यहाँ पर जो है नदी बोर्ड अधिनियम और अंतर्राज्यीय जल विवाद अधिनियम पर जो है बनाया गया है और इसके अंतर्गत जो है न्यायाधिकरण की जो स्थापना की गई है। तो ये चीजें भी आप लोग थोड़ा सा याद रखेंगे तो ये प्रारंभिक परीक्षा में जो है महत्वपूर्ण रूप से पूछा भी जाता है और इससे संबंधित विवाद भी राष्ट्रीय स्तर पर हमेशा से उत्पन्न होते भी रहे हैं, तो इसे ध्यान में रखना। इसी तरीके से 263 में अंतर्राज्यीय परिषद की बात कही गई है कि राष्ट्रपति जो है अंतर्राज्यीय परिषद की स्थापना करेंगे ताकि केंद्र और राज्य के बीच में संबंधों को बेहतर बनाया जाना संभव हो सके। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए प्रशासनिक सुधार आयोग के रिकमेंडेशन पर जो 1990 ईस्वी में पहली बार अंतर्राज्यीय परिषद का जो गठन किया गया और पहली बैठक की अध्यक्षता प्रधानमंत्री बीपी के द्वारा, विश्वनाथ प्रसाद सिंह के द्वारा किया गया है। इसमें प्रधानमंत्री, उनके द्वारा जो है नामांकित 6 जो है कैबिनेट स्तर के मंत्री और सभी राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्रों के जो है मुख्यमंत्री इसमें सदस्य के रूप में होते हैं। प्रधानमंत्री के द्वारा इसकी अध्यक्षता की जाती है और उनके ना रहने पर उनके द्वारा नामित कोई कैबिनेट स्तर का मंत्री जो होता है उसके द्वारा इसकी अध्यक्षता अंतर्राज्यीय परिषद की की जाती है। तो ये कहीं न कहीं बातें हैं, ये जो व्यवस्थाएं हैं जिनके द्वारा देश में प्रशासनिक संबंधों को अभिव्यक्त किया जाता है, जिसका कि वर्णन अनुसूची 7 के भाग जो है, अनुसूची 7 के भाग 11 में आर्टिकल 255 से लेकर के 263 के बीच में जो 256 से लेकर के 263 के बीच में जो है बनाया गया है। अब हम आते हैं वित्तीय संबंधों पर। अनुसूची 7 भाग 12 के अंतर्गत जो है अनुच्छेद 268 से लेकर के और 293 के बीच में जो है वित्तीय संबंधों के बारे में चर्चा की गई है। इसमें हम तीन तरीके से देखेंगे। 268 में उन प्रावधानों को स्पष्ट किया गया जिसमें केंद्र सरकार के द्वारा विभिन्न विषयों पर जो है कर लगाए जाते हैं और उन्हीं के द्वारा जो है कर लगाए जाते हैं और राज्य के द्वारा जो है कर की वसूली की जाती है और उन्हीं के द्वारा उसका प्रयोग किया जाता है। यानी कि केंद्र लगाएगा कर, राज्य वसूली करेगा और राज्य ही अपने पास सभी प्रकार के करों को ले लेगा। आर्टिकल 268 में, आर्टिकल 200, ये अनुच्छेद हैं, चार अनुच्छेद हैं जिसको ध्यान में रखना आवश्यक है क्योंकि इसके माध्यम से ही हम वित्तीय संबंधों को स्पष्ट कर पाते हैं और इन्हीं में संवैधानिक रूप से जो है इनकी व्यवस्थाएं भी निहित है। तो आर्टिकल 268 में जो है बताया गया है कि ऐसे कर आएंगे जिन्हें केंद्र सरकार लगाएगा और राज्य वसूली करेगा और राज्य ही अपने पास रख लेगा। तो इसमें दो महत्वपूर्ण कर हैं। एक जो स्टाम्प शुल्क होता है, स्टैम्प शुल्क, स्टाम्प का मतलब ये हो गया कि जैसे जब कहीं पे भी रजिस्ट्री इत्यादि के काम होते हैं तो वहाँ पे स्टाम्प शुल्क जो है जमा करना होता है और वो जो है स्टाम्प के माध्यम से होता है। इस पर टैक्स जो है केंद्र सरकार के द्वारा लगाया जाता है, लेकिन राज्य सरकारें इसको जो है वसूली करते हैं और उन्हीं के द्वारा जो है इसको प्रयोग में लाया जाता है। जब कोई भी व्यक्ति जो है, अगर आप लोग देखते होंगे कि ज़मीन जो है कहीं पर खरीदता है तो उसकी रजिस्ट्री होती है, उसमें स्टाम्प के लिए पैसा देना पड़ता है। सामान्यतः अभी तक ट्रेजरी के माध्यम से इसकी बिक्री की जाती थी, लेकिन आज की डेट में जो है अब यहाँ पे ई स्टैम्प की व्यवस्था की जा रही है। तो ये व्यवस्था 268 में है। तो इसमें जो है स्टाम्प आ गया और दूसरा है जो है औषधि तथा प्रसाधन पर जो है उत्पाद शुल्क, ये दो जो है इसमें आते हैं। आर्टिकल 269, केंद्र सरकार जो है लगाती है, जो है केंद्र सरकार द्वारा ये टैक्स लगाए जाते हैं, केंद्र सरकार के द्वारा जो है उसकी वसूली की जाती है, लेकिन वो राज्यों को पूरी की पूरी तरीके से दे दिया जाता है। इसमें भी दो प्रकार के महत्वपूर्ण बातें आती हैं कि अंतर्राज्यीय स्तर पर व्यापार और वाणिज्य पर लगाए जाने वाले बिक्री कर या कर मान के चलते हैं, और दूसरे स्तर पर जो है वस्तु या माल के जो है प्रेषण पर जो कर होगा, एक राज्य से दूसरे राज्य को इस तरीके से भेजा जा रहा है। क्योंकि इसमें एक बॉर्डर लाइन की भी बात हो गई है, इसीलिए जो केंद्र के द्वारा लगाया जाता है और वसूली भी वही करता है, और ये राज्यों को जो है पूरा का पूरा जो है दे दिया जाता है। अनुच्छेद 270 में ये व्यवस्था है कि इसमें ऐसे कर आते हैं जो केंद्र के द्वारा लगाए जाते हैं, केंद्र ही वसूली करता है, लेकिन केंद्र एवं राज्यों के बीच में बांट दिए जाते हैं। इसमें जो है 80वां संविधान संशोधन अधिनियम 2000 के माध्यम से व्यापक परिवर्तन किया गया है और इसमें अब लगभग जो है सभी प्रकार के करों को शामिल कर लिया गया है, जिसमें केंद्र और राज्य के बीच में उसका बंटवारा कर दिया जाता है। ये व्यवस्था है आर्टिकल 270 के अंतर्गत। पहले इसमें आयकर और जो है आयकर और उत्पाद शुल्क को लाया गया था, लेकिन अब जो है इसमें ज़्यादातर या लगभग सभी जो है करों को शामिल कर लिया गया है। तो इस प्रकार से अनुच्छेद 270 के अंतर्गत जो है हमने ये देखा कि ऐसे कर आते हैं जो केंद्र सरकार के द्वारा लगाए जाते हैं, वही वसूल करते हैं और केंद्र तथा राज्य दोनों में जो है इसे वितरित कर दिया जाता है। और यहाँ पर जो है बताया गया है कि ज़्यादातर ऐसे जो है विषय हैं, ज़्यादातर ऐसे टैक्सेशन के क्षेत्र हैं जहाँ पर केंद्र और राज्य के बीच में इसका वितरण कर दिया जाता है। आर्टिकल 271 के अंतर्गत जो अधिभार के बारे में व्यवस्था, सरचार्ज जिसे कहते हैं, अधिभार के बारे में जो व्यवस्था की गई है कि विशेष प्रयोजन से केंद्र सरकार के द्वारा जो है इन्हीं पूर्व के विषयों पर जो है अधिभार कर लगाया जा सकता है, केंद्र सरकार के द्वारा उसे लगाया जाता है और वसूली जो है किया जाता है। तो इसमें अधिभार के बारे में व्यवस्था किसमें की गई है, आर्टिकल 271 के बारे में। यहाँ पर ये ध्यान में रखना, 268 और 269 में जो भी बातें बताई गई हैं उनके द्वारा जो भी टैक्सेशन मिलते हैं यहाँ पर केंद्र के द्वारा लगाया जाता है, लेकिन राज्य के द्वारा वसूली जाता है, टोटल अपने पास राज्य रखता है। केंद्र के द्वारा लगाया जाता है, केंद्र ही वसूल करता है, लेकिन राज्यों को पूरा दे देता है। तो ये दोनों में जो है वो स्टेट को ही पूरा मिल जाता है। 70 में जो है स्टेट एंड जो है सेंटर दोनों को जो है मिलता है। 71 में अधिभार कर के बारे में बताया गया। एक और चीज है 269 का। आपको ये जानकारी होगा कि वर्तमान समय में अप्रत्यक्ष करों को जो है जीएसटी यानी कि वस्तु एवं सेवा कर के रूप में जो है संकलित किया गया है। 101वां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के माध्यम से वस्तु एवं सेवा कर को जो है प्रारंभ किया गया है और वस्तु एवं सेवा कर के अंतर्गत सभी अप्रत्यक्ष करों को लाने का प्रयास किया गया है ताकि करों में जो है एक रूपता को स्थापित किया जाना संभव हो सके। और इसमें जो है 5 प्रकार के स्लैब भी बनाए गए हैं। यद्यपि पहले स्लैब में 0 है तो वो से स्लैब में कभी कभी नहीं भी गिना जाता है। तो यहाँ पर जो है वस्तु एवं सेवा कर परिषद होता है, जो कि विभिन्न प्रकार के करों से जो भी आप जीएसटी के माध्यम से कर प्राप्त होते हैं उनके द्वारा केंद्र एवं राज्य के बीच में उन करों के वितरण की जो है व्यवस्था बनाने का काम किसके द्वारा किया जाता है? वस्तु एवं सेवा कर परिषद के द्वारा। तो यहाँ पर एक चीज निकल करके सामने आती है, वस्तु एवं सेवा कर परिषद आता है, जो कि अनुच्छेद 269 का के अंतर्गत जो है शामिल किया गया है। इसे 2016 में जो है 101वां संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से संविधान में जोड़ा गया है, जिसके माध्यम से जीएसटी की व्यवस्था को लागू किया गया है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखना आवश्यक होगा। 100 से एक आगे है, यहाँ 2015 से एक आगे है, याद करने के लिए ये जो है सही तरीका है। तो 101वां संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के माध्यम से 269 का में जो है जीएसटी की व्यवस्था बनाई गई है। तो इस तरीके से ये जो है 5 अनुच्छेद आपके लिए जो है करों के क्षेत्र में केंद्र राज्य के बीच में संबंधों को स्पष्ट करते हैं। अब हम देखते हैं गैर कर राजस्व। गैर कर राजस्व, पूर्व में हम लोगों ने करों के बारे में पढ़ा। ये गैर कर राजस्व यहाँ पे कुछ सेवाएं होती हैं जिसके बदले जो है कर जो है राजस्व जो है प्राप्त होता है। दोनों के लिए केंद्र एवं राज्य दोनों के लिए ही व्यवस्थाएं हैं। केंद्र में अगर हम देखेंगे तो रेलवे है, डाक है, तार है, सूचना है, प्रसारण है, बैंक है, सिक्का है, सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रम है। इसी तरीके से राज्यों को भी वन है, सिंचाई है, मत्स्य पालन है, केंद्र के समान ही राज्यों में भी जो है उपक्रम है जिनसे इन्हें शुल्क प्राप्त होता है, राजस्व प्राप्त होता है। तो ये गैर कर राजस्व के क्षेत्र हैं जहां पर केंद्र एवं राज्य को अलग अलग क्षेत्रों से जो है राजस्व प्राप्ति होती है, जो उनके बजट का एक हिस्सा होता है। और इसी तरीके से अनुदान होता है। अनुदान भी जो दो तरीके की होती है, विधिक अनुदान और विवेकाधीन।
विधिक अनुदान और विवेकाधीन अनुदान 275 के अंतर्गत जो है और 282 अनुदान ग्रांट इन एड। विधिक अनुदान 275 के अंतर्गत इसकी व्यवस्था को जो है वो वित्त आयोग आर्टिकल 280 के अंतर्गत जो है राष्ट्रपति के द्वारा प्रत्येक 5 वर्ष के बाद गठित किया जाता है। इसमें एक अध्यक्ष और 4 सदस्य होते हैं। ये भी महत्वपूर्ण है। वित्त आयोग के बारे में कई बार सवाल भी पूछा गया है। इसका गठन राष्ट्रपति के द्वारा 280 आर्टिकल 280 के अंतर्गत प्रत्येक 5 वर्ष के बाद किया जाता है और इसमें 5 ही लोग होते हैं, यानी कि एक अध्यक्ष और 4 सदस्य होते हैं। तो इस तरीके से जो है वित्त आयोग केंद्र और राज्य के बीच में विभिन्न प्रकार के करारोपण से प्राप्त आय के जो है वितरण के बारे में सिद्धांतों का प्रतिपादन करता है, अनुदान के लिए जो है व्यवस्था बनाता है और राज्य वित्त आयोग की संस्तुति पर पंचायतों की आय को बढ़ाने के लिए जो है भी सुझाव देता है। तो 3 काम होते हैं वित्त आयोग के। और अनुच्छेद 275 के अंतर्गत जो विधिक रूप से अनुदान देने के लिए बात ये के द्वारा जो है किया जाता है। इसमें सामान्य अनुदान और विशेष अनुदान भी होता है। तो विशेष प्रकार के जो अनुदान में जो है ज़्यादा अनुदान की ही बातें होती हैं, पूर्वोत्तर क्षेत्र के लिए उनकी विशेष प्रकार की समस्याओं से निपटने के लिए दिया जाता है। तो विधिक अनुदान की व्यवस्था 275 के अंतर्गत है। वहीं पर विवेकाधीन अनुदान की व्यवस्था केंद्र और राज्य दोनों के लिए जो है प्रदान किया गया है, दोनों ही दे सकते हैं। कोई विशेष प्रकार की बाढ़ है, आपदा है, महामारी है, उनसे निपटने के लिए राज्य भी दे सकता है और केंद्र भी इसके लिए जो है अनुदान की व्यवस्था दे सकता है। तो यहाँ पर हमने वित्त के क्षेत्र में केंद्र और राज्य के बीच में संबंधों का अध्ययन अनुसूची 7 के भाग 12 में जो है हमने देखा कि 4 तरीके से हैं, एक करारोपण के क्षेत्र में और एक गैर कर राजस्व के क्षेत्र में, एक अनुदान के क्षेत्र में और एक जो विवेकाधीन अनुदान के क्षेत्र में वित्त केंद्र और राज्य के बीच में जो संबंधों का अध्ययन हम लोगों ने देखा। एक और चीज थोड़ा सा हम यहाँ पर स्पष्ट करना चाहेंगे, उसे भी समझ लेना आवश्यक है कि केंद्र और राज्य के बीच में संबंधों को बेहतर बनाने के लिए समय समय पर कई प्रकार के आयोग और समितियां बनाई गई हैं, तो उसे भी थोड़ा सा हम लोगों को देख लेना जरूरी है। तो इसमें 1966 ईस्वी में जो है वो प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन किया गया था और इसकी जो अध्यक्षता है वो मोरारजी देसाई के द्वारा किया गया था। 1969 ईस्वी तक इन्होंने अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। इनकी रिपोर्ट पर अध्ययन करने के लिए जो है MC Setalvad को जो है नामित किया गया था, जिन्होंने इनके रिपोर्ट का अध्ययन किया था। तो ये प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग था। और 1969 में आकर के हम देखते हैं राजमन्नार, तमिलनाडु सरकार के द्वारा राजमन्नार समिति का जो है गठन किया गया था, जिससे केंद्र राज्य संबंधों को बेहतर बनाया जा सके। 1973 ईस्वी में आनंदपुर जो है आनंदपुर साहिब रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी, जिससे केंद्र और राज्य के बीच में संबंधों को बेहतर बनाया जा सके। इसमें राज्य को कुछ और भी जो है विषय प्रदान करने की बात कही गई थी और उनके प्रति एक उदारवादी नीति अपनाने की जो है बात कही गई थी। और 1977 ईस्वी में इसी तरीके से कुछ राज्य थे जिन्होंने केंद्र राज्य के संबंधों को बेहतर बनाने की जो है लिए जो है लगातार प्रयास कर रहे थे। तो इसमें बंगाल जो है स्मरण पत्र, बंगाल स्मरण जो है पत्र की बात कही गई थी। बंगाल स्मरण पत्र 1977 ईस्वी में जो है प्रस्तुत किया गया था पश्चिमी बंगाल सरकार के द्वारा। ये डेट भी इंपॉर्टेंट है, कभी कभी यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। और 1983 ईस्वी में बहुत ही महत्वपूर्ण जो है केंद्र राज्य संबंधों पर सरकारिया आयोग बनाया गया था। ये किसके लिए था? केंद्र और राज्य। ये सवाल कई बार पूछा है। केंद्र राज्य जो है संबंधों पर जो है सरकारिया आयोग का गठन 1983 ईस्वी में हुआ था और इन्होंने 1987 ईस्वी में अपनी रिपोर्ट जो है प्रस्तुत किया था। न्यायमूर्ति रणजीत सिंह सरकारिया के अध्यक्षता में जो है ये आयोग जो गठित किया गया था, जिसने जो है केंद्र राज्य संबंधों को बेहतर बनाने के लिए कई प्रकार के जो है अपनी सिफारिशें की थी। और इसी तरीके से 2005 ईस्वी में द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की अध्यक्षता, यहाँ पर प्रथम था और यहाँ पर द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की अध्यक्षता एम वीरप्पा मोइली की अध्यक्षता में जो है किया गया था। इन्होंने 2009 तक जो है लगभग 15 रिपोर्ट प्रस्तुत किया था, जिसमें इन्होंने सिविल सेवाओं के क्षेत्र में सुधार एवं सिविल सेवाओं की राजनीतिक तटस्थता की बात कही थी। और 2007 ईस्वी में जो है पुंछी आयोग, द्वितीय केंद्र राज्य संबंध आयोग बनाया गया था मदन मोहन पुंछी की अध्यक्षता में। 2010 ईस्वी में इन्होंने अपनी रिपोर्ट भी प्रस्तुत कर दिया। तो अब आप लोगों ने देखा कि यहाँ पर जो है इतने जो है व्यवस्थाएं थी, इतने जो है प्रयास थे, जिसमें केंद्र राज्य और प्रशासनिक क्षेत्र में जो सुधार करने के लिए जो बात कही गई और प्रयास किया गया। तो आज के लेक्चर में आप लोगों ने ये देखा कि हमने जो है केंद्र और राज्य के बीच में विधायी, प्रशासनिक और वित्तीय संबंधों को विभिन्न प्रकार के जो है पक्षों और पहलुओं को जो देखने का प्रयास किया और इसके माध्यम से केंद्र राज्य संबंध पर आप लोगों को एक दृष्टिकोण मिला होगा। यह टॉपिक जो है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है, यहाँ से अक्सर सवाल परीक्षा में पूछे जाते रहते हैं। तो आप लोग इस लेक्चर का विधिवत ढंग से अध्ययन कीजिए और एक से दो बार अध्ययन करने के बाद आपको ये पूरा का पूरा तैयार हो जाएगा। इसमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स पर ध्यान भी आकृष्ट करेंगे, तो इससे आपको आने वाले सवाल समय में जो भी उच्च स्तरीय परीक्षाएं होंगी उसमें भी सवालों को हल करने में मदद मिलेगा। तो उम्मीद करता हूं कि इससे आप लोगों को जो है समझ में यह टॉपिक आया होगा। आज के लेक्चर में बस इतना ही। पुनः अगले लेक्चर में एक नए टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।